नमस्ता दोस्तों स्वेतास दुनिया में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आप लोगों की दोस्त स्वेता तो दोस्तों मैंने एमाजन से अपने घर के लिए कुछ खरीदा है तो मैंने सोचा दोस्तों को भी दिखा दू मैंने क्या खरीदा है अपने घर के लिए तो चलिए देख लेते हैं यह राजस्थान से डेलिवरी होने वाली थी तो इसलिए मुझे यह चिंता सता रहे थी कि पता नहीं इतने दूर से आ रही है तो पेकिंग कैसे होगी इसकी लेकिन ये किन मानिये दोस्तों इसका पेकिंग देखते ही मैं बहले ही बहुत खुस हो गई मुझे लगा जो भी मंगवाया है मैंने इससे टूटने का चांसेस तो बिलकुल ही नहीं है इसका एजिस वो बहुत ही मोटा कार्डबोर्ड से पैक किया गया था और अंदर भी थार्मोकॉल वगेरा थार्मोकॉल और बबलिंग प किता में का छिक पैकिंग हो गई ती तो मैं अकेले से खोल ही नहीं पहा रही थी इतना खोलते-खोलती मैं थक गई ड कार्ते तो फिर मैं Judith उस्चा के मैंसमें का मै안 और यह सटा किनम कीई घ 없어 कि मैं तो आंदर से उसको इसके बाड़ का है तो उचा के थार्टना स्टार्ट ह इसका जो यह एक मंदिर है राजस्थानी टेंपल मैंने मंगवाया था मेरे अपने भगवान के लिए तो यह देखिए इसका जो चूरा है चूरा जो मंदिर का चूरा होता है उपर का तो वो नीचे करके पैकिंग किया गया था इसके तूटने का चांसे बिल्कुल ही खतम हो इसलिए तो चूरा को उसको स्कूर से खुसकू किया गया था तो उसको खोलकर फिर आपको उसको उपर के तरफ करना था तो अभी देखिए यह पुरा फिक्स कर दिया गया है इतना सुन्दर है देखने में 4680 इसका प्राइज है और इसका लेन्थ है 61 सेंटीमीटर वेद है 30 cm और height is 76 cm तो इसका काम मुझे पहती पसंद आया इतना पसंद आया जालीदार काम है इसका और color भी इतना attractive है तो मुझे देखते ही पसंद आ गया तो मैंने इसको book कर दिया देखिए light का holder भी इसमें लगा हुआ था और सब कुछ दिया हुआ था wire और एक bulb भी दिया हुआ था मैंने bulb लगा दिया और देखिए मैंने यहां पर cardboard काटके यहां पर रखा है जो hard cardboard आया था तो उसी को मैंने इसके उपर लगाया है इसमें marble paper चिपकाऊंगी तो उपर जो भगवान का picture बगरा है तो मैं रख सकती हूँ देखिए इसका color कितना अच्छा है red, green और golden color की है और white से इसको highlight किया गया है तो इसको इतना बढ़िया है देखने में मुझे देखती बहुत ही पसंद आ गया तो जैसा ही देखा तब ऐसा यह देखिए दो इसमें drawer दिया हुआ है उपर आप प्रसाद चरा सकते भगवान को नीचे का ज्यादा बड़ा नहीं है लेकिन छोटा भी नहीं है थोड़ा बहुत सामान तो आ जाएगी इसमें लेकिन ज्यादा कुछ नहीं आएगा तो मेरा और मेरा है उसके उपर रखूंगी तो इसलिए मुझे कोई problem नहीं है तो ये काम देखते ही मुझे बहुत पसंद आया और देखे मैंने light भी जला दिया है light जला के देखा तो इतना जो जालीदार काम के अंदर से light दिख रही तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा देखने में आप लोगों को कैसा लग रहा है आप जरूर बताईएगा जो ढून रह है ऐसे temple तो मैं suggest करूंगी लेना चाहिए आपको लेकिन इसका एक ही मुझे drawback लगा जो hanging करने के लिए जो दो screw दिया गया है hanging के लिए वो बहुत ही पतला है क्योंके 5 kg इसका weight है तो ये weight तो नहीं ले पाएगी ये दो जो दिया हुआ है hanging के लिए तो यही मुझे खराब ही लगा इसमें बाकी सब तो कुछ भी खराब नहीं लगा मुझे बहुत सब कुछ ठीक है इसमें और देखिए मैंने इसके उपर जो cardboard लगा था उसके उपर मैंने marble paper चिपका दिया है तो इसमें तो पिक्चर भगवान की मैं रख सकती हूँ इसलिए मैंने ये किया है तो दोस्तों आप लोगों को मेरा ये मंदिर कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताइएगा मैं नीचे description box में इसका link दे दूंगी आप चाहे तो जाके check कर सकते हैं और वीडियो अगर किसी भी reason में अच्छा लगे तो एक like जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जो लोग अभी तक subscribe नहीं किये है प्लीज subscribe किजिएगा मेरे चैनल को तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मैं आप लोगों से मिलूंगी फिर एक ने topic को लेके एक ने वीडियो के साथ तब तक आप लोग सब खुस रहिए मजे से रहिए नमस्कार जैसी इशना